जहां सर्दी जुखाम खांसी बुखार यह सारे नजाने क्या क्या होता है यह मामले बढ़ जाते हैं ऐसे में मेरी आप सभी देश्वासियों से प्रार्फना है कि ऐसे समय अपना ध्यान दखिए साथियों यह बात सही है कि अगर कोरोना से होने वाली मृत्यू दर को देखें तो दुनिया के अनेक देशों की तुन्ना में भारत संबली हुई स्थिति में है समय पर किये गए लॉकडाउं और अन्य फैसलों ने भारत में लाखों लोगों का जीवन बचाया लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि जब से देश में अनलोक वन हुआ है व्यक्तिगत और सामाजिक वहवार में ला परवाही जरा बढ़ती ही चली जा रही है पहले हम मास को लेकर दो गज की दूरी को लेकर 20 सेकंड तक दिन में कई बार हाथ दोने को लेकर बहुत सतर्क थे लेकिन आज जब हमें जादा सत्रक्ता की जरूरत है तो ला परवाही बढ़ना बहुत ही चिंता का कारण है साथियों लोकडाउन के दौरान पहुत गंभीता से नियमों का पालन किया गया था अब सरकारों को स्थानिय निकाय की संस्ताओं को देश के नागीतों को फिर से उसी तरह की सत्रक्ता दिखाने की ज़रूरत है विशेशकर कंटेंडमेंट जौन उस पर तो हमें बहुत ध्यान देना होगा जो भी लोग नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं हमें उन्हें तोकना होगा रोकना होगा और समझाना भी होगा अभी आपने खबरों में देखा होगा एक देश के प्रधान मंत्री पर तेरा हजार रुपिय का जुर्माना इसलिए लग गया क्योंकि वो सार्वजनिक स्थल पर मास्क पहने भीना गए भारत में भी कि स्थानिय प्रशासन को इसी चुस्ती से काम करना चाहिए यह 130 करोड देश वास्चों के जीवन की रक्षा करने का भ्यान है भारत में गाउं का प्रधान हो या देश का प्रधान मत्री कोई भी नियमों से उपर नहीं है साथियों लॉकडाउन के दौरान देश की सर्वोच्च प्रात्मिक्ता रही ऐसी स्थिति ना आए कि कि किसी गरीब के घर में चूला न जहलो केंद्र सरकार हो राज्य सरकारें हो सिविल सोसाइटी के लोग हो सभी ने पूरा प्रयास किया कि इतने बड़े देश ना है हमारा कोई गरीब भाई भैन भूखा न सोय देश हो या व्यक्ति कि समय पर फैसले लेने से किसी भी संकट का मुकाबला करने की शक्ति अनेक गुना बढ़ जाती है इसलिए लॉकडाउन होते ही सरकार प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना लेकर आए इस योजना के तहट गरीबों के लिए पौने दो लाग करोड रुपिय का पैकेज दिया गया साथियों बीते तीन महिनों में 20 करोड गरीब परिवारों के जंदन खातों में सीधे 31 हजार करोड रुपिया जमा करवाए गये इस दोरान नव करोड से अधित किसानों के बैंक खातों में 18 हजार करोड रुपिय जमा हुए इसके साथ ही गावों में स्रमीकों को रोजगार देने के लिए प्रधान मंत्री गरीब कल्या रोजगार अभ्यान तेज गती से आरम कर जा रहे हैं इस पर सरकार पच्चास हजार करोड रुपिय खर्च कर रही है लेकिन साथियों एक और बड़ी बात है जिसने दुनिया को भी हरान किया है आश्चरे में डुबो दिया है वो ये कि कोरोणा से लड़ते हुए भारत में असी करोड से जादा लोगों को तीन महने का राशन याने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या चावल मुप्त दिया गया इसके अतिरिक प्रती परिवार हर महिने एक किलो दाल भी मुप्त दी गई यानि एक तरस से देखे तो अमेरिका की कूल जनसंख्या से डाई गुणा अधिक लोगों को ब्रिटेन की जनसंख्या से 12 गुणा अधिक लोगों को और यूरोपियन यूनियन की आबादी से लगभग दो गुने से ज़्यादा लोगों को हमारी सरकार ने मुप्त अनाज दिया है साथियो आज मैं इसी से जुड़ी एक महत्व कुछ गोषा करने जाना हूँ साथियो हमारे यहां वर्शा रूतू के दोरान और उसके बाद मुख्य तोर पर क्रिशिक शेत्र में एग्रिकल्चर सेक्टर में ही ज्यादा काम होता है अन्य दूसरे सेक्टरों में थोड़ी सूस्ती रहती है जुलाई से धीरे धीरे तो हारों का भी माहोल बनने लगता है अब आप देखिए अभी पांच जुलाई वो गुरु को निमा है फिर शावन शुरू हो रहा है फिर पंद्रा अगस्त आएगी रक्षा बंदन आए गया कृष्णा जन्मास्त में आएगी गनेश चतूर्थी आएगी ओनम होगा और आगे जाएं तो काटी बियू है नवरात्री है दुर्गा पूजा है दशारा है दिपावली है छटी महिया की पूजा है तो हारों का यह समय जरूरते भी बढ़ाता है खर्च भी बढ़ाता है इन सभी बातों को ध्यान में रखते विए यह फैसला दिया गया है कि प्रधान मंत्री गरीव कल्यान अन्य योजना का विस्तार अब दिवाली और छट पूजा तक यानि नवंबर महिने के आखिर तक कर दिया जो यानि असी करोन लोगों को मुप्त अनाज देने वाली ये योजना अब जुलाई अगस सितंबर अक्तूबर नवंबर में भी लागू रहेगी सरकार द्वारा इन पांच महिनों के लिए असी करोड से जादा गरीब भाई बहनों को हर महिने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या पांच किलो चावल मुप्त महया कराया जाएगा और साथ ही प्रतेक परिवार को हर महिने एक किलो चनाभी मुप्त दिया जाएगा साथियों प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के इस विस्तार में नब्वे हजार करोड रुपिय से जादा खर्च होंगे और अगर इसमें पीछले तीन महने का खर्च भी जोड़ दें तो ये करीब करीब डेड़ लाग करोड रुपिया हो जाता है अब पूरे भारत के लिए हमने एक सपना देख रहे हैं कई राज्जों ने तो बहुत अच्छा काम भी कि राज्जियों पर भी हम आगरे कर रहे हैं कि को काम पार के बड़ा है अब पूरे भारत के लिए एक राशनकार की बवस्ता भी हो रही है यानि एक राश्ट एक राशनकार बन नेशन बन राशनकार इसका सबसे बड़ा लाब उन गरीब साथियों को मिलेगा जो रोजगार या दूसरी आवशक्ताओं के लिए अपना गाउं छोड़ करके कहीं और जाते हैं किसी और राज्जे में जाते हैं साथियों आज गरीब को जरूरत मंद को सरकार अगर मुप्त अनाज दे पा रही हैं तो इसका स्वे प्रमुकृप से दो वर्गों को जाता है पहला हमारे देश के महंतिक किसान हमारे अन्न देता और दूसरा हमारे देश के इमांदार टैक्सपेयर आपका परिश्रम आपका समर्पन ही जिसकी वज़े से देश ये मदद कर पा रहा है आपने देश का अन्न भंडार भरा है इसलिए आज गरीब का प्रमिश्टा चुला जल्ड़ा है आपने इमांदारी से टैक्स भरा है अपना दाईत्व निभाया है इसलिए आज देश का गरीब इतने बड़े संकट से मुकाबला कर पा रहा है मैं आज हर गरीब के साथ ही देश के हर किसान हर टैक्स प्रेयर का रुड़े से बहुत बहुत अभिनदन करता हूं उन्हें नमन करता हूं आने वाले समय में हम अपने प्रयासों को और तेश करेंगे हम गरीब पीडी शोसीत वंचीत हर किसी को ससक्त करने के लिए निरंतर काम करेंगे हम सारी एहत्याद बरते हुए एकनोमिक एक्टिविटीज को और आगे बढ़ाएंगे हम आत्मंदिर भर भारत के लिए दिन रात एक करेंगे हम सब लोकल के लिए वोकल होगे इसी संकल्प के साथ हम एक सो तीस करोर देश्वासियों को मिल जुल करके संकल्प के साथ काम भी करना है आगे भी बढ़ना है पिर से एक बार कि मैं आप सबसे प्रांथना करता हूं आपके लिए भी प्रांथना करता हूं आप से आंग्रह भी करता हूँ आप सभी स्वस्त रहिए दो गज की दूरी का पालन करते रहिए गमच्छा फेस कवर मांस यह हमेशा उप्योग कीजिए कोई लाव परवाही मत बरती है इसी आगर इसी कामना के साथ मैं आप सभी को बहुत बहुत सुपकामनाई देता हूं धन्यवाद धन्यवाद